अब लुटकूं तू ए इंटरनेशनल ऑनलाइन क्लासिज बाटा तुड़ें डिसक्स आवाउट दा तुरिजम कि प्रेटल्स प्रेटल्स के बारे में हाज हम डिसक्स करते हैं कि प्रेटल्स क्या है लंबे समय तक एक परकार की लाइश्टाइल या एक काम करते रहने से मनुष्य बहुर हो जाता है इसलिए वो अपने आपको तरो ताजा करने के लिए अपने मन पसंद स्थानों की यात्रा करता है इसी यात्रा को हम प्रेटन कहते हैं यानि टूरिजम कहते हैं को यानि लॉंग टाइम तक एक परकार की लाइफस्टाइल जीने से मनुश्य है वो बोर होगाता है इसलिए वह अपने आपको तलो ताजा करने के लिए फ्रेस करने के लिए वह भार घूम कर आता है या जुसके पसंद के जो स्थान होते हैं वह वहाँ जातर घूमना पसंद करता है इसी को हम तूरिजम कहते हैं आज विशु के यह आज प्रैजेंट टाइम में विशु के 25 क्रोड पंजिकर्ट रोजगारों में से प्रेटर ही एक ऐसा चेत्र है जो तित्र कलाब का सबसी तेजी सी गुबरता हुआ चेतर और जीदिपी में इसका यूगदान 40 पर सेंट है जीडिपी में इसका योगदान 40 है जीडिपी मतलब ग्रोफ डौमेसτιक प्रफ़स। में इसका योगदान है व lunar है दौजशी परसंट है इसके इनका उतरीक परेटकों के नहने के लिए खाने के लिए, उनके लिए परिवैंट की सुधायं उपलब्द करवाना, उनके लिए जैसे लोंडरी वेगरा, होटल, रेष्टरा, इस तरह की सुधायं हैं, इनकी भी आवसकता होती हैं, इसलिए जो प्रेटन है, वो काफी लोगों को रोजगार परदान करता है, इस से जाते हैं उसके बारे में जानकारी लेने के लिए उनको एक गाइड भी चाहिए जो उनको उस प्रदेश के बारे में प्रोपर जानकारी बता सके कि इस प्रदेश में क्या क्या है क्या क्या इसकी खामिया है वो बजार भी चाहिए उनको परचेज करने के लिए रूटीन की व लोग इनका एडवेंचर करना चाहते हैं जैसे आप रास्थान में जब तूरिस्ट आते हैं तो वह उंत की सवारी करना बहुत पसंद करते हैं तो इसलिए उंत वालों को उससे रोज़़ार है वो मिलता है अब उसके बार नेक्स आता है कि विशु के पर्मुख परेटक परदेश यानि वर्ल्ड मेजर टूरिजम प्लेस की विशु के पर्मुख परेटक परदेश कोंचे हैं विशु में स्रवाधिक लोग प्रिये यान पर बहुत ज़र पासंद करते हैं उसके बादा आता है अपना भारत की बात करते हैं वहां पर बहुत जादा लोग गुमने के लिए आते हैं तुरिक देखो क्यों पर पर जाना पसंद करता है nearest रुसकोlles तरुश्त के लिए लेगे अवहां पर आतंकवार ने तूरिज्म को बिल्कुल खतम सा कर दिया है क्योंकि वहां पर क्या पता कब वहां पर अटैक हो जाए तो लोग अपनी जान के दुर के मारे वहां पर जाना है वह बहुत कम पसंद करते हैं इनके अलावा परेटर को रोब के सीड कारिए से तर्य तूरियस्त के वहां पर कापन के जाते हैं इनके अलावा अच्त करते हैं उन दृश्यों को देखने के लिए बहुत से लग हैं वो जाते हैं तका यतरक अत्र फैले वास्ते उद्धान भी प्रेटक परदेश उमें सामिक किये जाते हैं अनेक प्रेटकों को इतिहासिक समारकों यहनी इतिहास की जो समारक हैं जैसे अपना ताज महन लगा लो बुर्ज खलीपा इनको देखने के लिए जैसे अजमियत की दरगा यहां पर काफी टूरिस्ट हैं वो आते हैं क्योंकि ऐसे प्रदेश हैं वो टूरिस्टों को आकरसित करते हैं क्योंकि लोग उनके बारे में जानने के लिए बड़े एक्साइटिड या उत्सुख है वो होते हैं अब नेक्स आता है आपका हेक्टर अफेक्टिंग टूरिजम की ऐसे कौन से कारण है जो टूरिस्ट को इफ्क्ट करते हैं जिनका परवाव टूरिजम के उपर है वो परता है वह बिएक में फर्स्ट आता है आपका डिमांड या मांग अभी फिशलिस्ट स्थाप्ति में या इस 20th century में बढ़ती हुई व्यरस्ता के कारण जो लोग है वो अपने आपको तरो ताजा करने के लिए एक holiday की weekendly एक holiday की demand है वो करते हैं और उस holiday में कुस लोग हैं वो जैसे movie देखना कोई अपनी favorite जर्या पर जाकर गूमना पसंद करना गूमना पसंद करते हैं जिससे वो अपने आपको freshness है वो महसूस करते हैं अब क्या होता है कि छुट्टी के दिन ज्यादा मोज मस्ती वे भूमने पिने वाले लोगों की संग्या बढ़ रही है अब बढ़ती हुई व्यवस्था के कारण जैसे जैसे business बढ़ रही है लोग busy हो रहे हैं छुट्टी की demand है वो जादा बढ़ रही है अब छुट्टी वाले दिन लोग ज्यादा मोज मस्ती करते हैं कोई shopping करता है कोई movie देखता है कोई picnic पर जाता है कोई अपने राष्ट्य उद्दान में जाना पसंद करता है कोई अपने तूरिस्ट प्लेस पर जाना पसंद करता है तो क्या है कि वह अपने आपको एक freshness सी एक ताजगी क्यो तरीके से करते हैं next इसमें आता है transport यानि डावलब ट्रांसपोर्ट विक्सित परिवेहन अब क्या होता है परिवेंट का आरंध और अंत है वह ट्रांसपोर्ट के उपर ही depend करता है क्योंकि ट्रांसपोर्ट अब बाहर से या हम कहीं भी घूंबने जाते हैं जैसे हम दिल्ल बांबे जाना धिली से पंजाब जाना चंदीगर जाना तो उसके लिए कि अछी परिवेंट शुपिदाएं चाहिए जायो करता दिया है तो जाद लोग उसका इस्ते पूरी को नाइन आवर्स से जादा नहीं रखा है नो गंटे में हम विशु कि किसी भी कौने में जा सकते हैं तो इसलिए कि परिवेन के साधने काफी डवलप हो गए हैं लोग इनका इस्तेमाल है वो बड़ी कुसलता पूर्वा कर रहे हैं नेक्स आता है आपका पैकिंज और प्रवंदर आज ऐसी बहुत से ट्रेवल एजेंसियां हैं वो डवलप हो गई हैं जो घर से वापिस घर तक का पूरा कॉंट्रेक्ट है वो साइन करती हैं और आपको रास्ते में कोई तिक्कत नहीं आती किसी परकार की कोई परिशानी नही हैं से सिर्फ क्या होते हैं पूसेज परकी परकार की अतोर के उपर या उसमें कोई नहीं आती है पर्मुख परेटन आपकर्शन क्या चीज है जो परेट्रों को आकसित करती है उसमें फस्त आता है आपका अवकास का आनन लेने के लिए जलवाई है और महतकूर कारत है उधान के तोर पर धंगे परदेशों से लोग गरम परदेशों की और जाना पसंद करते हैं जैसे यूरोप से भुमद्र सागर तक्या परदेश की ओर बहुत से प्रेटक आते हैं क्योंकि सर्दियों में यूरोप के बाकी हिस्सों की तुलना में भुमद्र सागर तक्या परदेशों में खिली दूप रही हैं तो उस खिली दूप का आनद लेने के लिए यूरोप के ब तरफ जाना है वो पसंद करते हैं क्योंकि वहां पर मोसम है वह थंडा होता है वाचर पर देशिंग में थंडा मोसम होता है जो प्रेटकों को आकरसित करते हैं जिनको देखने के लिए दूर दूर से लोग हैं वो आते हैं जैसे अपना केदा Rs. Vivi, QED seminar, अमर नास, इनको देखने के लिए काफिस हें हमें दूर दूर से दूर ओर आते हैं वो आते हैं जैसे हम बात करें करनाटन में जो मुचतरपात है जो स्रावती नगी के उपर है वो उसका मनोहालित रिष्य बड़ा ही सुंद्र है वो भी काफी संख्या में परेटकों को आकरसित करता है उसके बाद आता है हिस्ट्री इसमें क्या है कि बहुत से परेटक जिनें इतिहास पराजीन कलाओं का बहुत होता है वो जैसे नगर, किलों, महलों इनको देखने के इंटरस्टिड होते हैं वो इनको देखने के लिए जाते हैं जैसे रास्थान में जालतर जो तूरिस्ट आते हैं या फोर्नल जो आते हैं वो इतिहास और आर्ट से इलेके उनको देखने के लिए जैसे दिल्वारा के मंदिर बाड़ी, जैन मंदिर, इनको बहुत अच्छा प्रियोग किया गया है इनको देखने के लिए काफी संक्या में टूरिस्ट है वो आते हैं उसके बाद है आपका संस्कृति और अड़ फिष्था यानी कल्चर एंड एकोनमी, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो किसी स्थान के कल्चर को या इननी संस्कृति को देखने के बहुत जाला इंट्रस्ट सकते हैं कि वो किसी तरीके का जीवन है वो जीते हैं यह बी प्रेटेकों को का कि अतरशिफ हैं वो करती है और इंको प्रेटक देखने के लिए बहुत ज्यादा आते हैं परिटों के लिए वे गुत्तों पर्देश अतनत्ट लोग प्रिय हो जाता है जो उसे पूरा प्रधैसे हैं उसे परदेश के नामसे जाने जाते हैं कि उसमें उसे व॔रा प्रृत spill के नामаемсяें जाते हैं कोई शखारी और लूत पार्ट का कोई भ्र वह रहा वह नहीं होता लाता हुए मैं आपको पताना जाता हूं कि भार्ट के दृश्टी है होुं काफी लोग दिOR अदुद की दिभार्ट के बारे LSB करना चाहिए और गोवर्मेंट है वो भी इसके परती बहुत जाला अवेर हो गई है अगर हम किसी परेटन के साथ किसी पर्दार की कोई बत्तमीशी करते हैं तो उसके लिए बहुत सब्सक्त कानून बनाए गए हैं क्योंकि जो परेटन है वो हमारे देश में आते हैं हमारे द चाहिए और जो परेटन है वो आज के टाइम पर तिप्तक किर्या कलापों में बहुत तेजी से उबरता हुआ चेत्र है क्योंकि आज का जो टाइम है वो बहुत जाड़ा ब्रस्त बीजी हो गया है और उस बीजी टाइम में जो टूरिस्ट है वो अपने आपको बहार जाना पसंद करते हैं जिससे वो एक प्रेसनर्स महसूस करें और इस चेत्र में काफी रोजगार के आउसरों का सर्जन है वो हो रहा है